कि इन सारे लोगों का कहना है कि ये टैक्स नहीं भरते। ये बात कितनी सही है, कितनी गलत है?
बिल्कुल गलत। इस वीडियो में सारे लोगों ने टैक्स भरा है।
कैसे?
आमिर, आप मुझे एक बात बताइए, आपके पास मोबाइल फ़ोन तो होगा, खरीदा था खुद?
जी। आ, नहीं, मैंने मैनेजर ने लिया था मेरे लिए।
हाँ, यहाँ पे किसी ने किसी ने तो अपना मोबाइल फ़ोन खरीदा होगा। मोबाइल फ़ोन के जो बक्से के पीछे वो पर्ची है उसको ध्यान से देखा था? उस पर क्या लिखा हुआ है? इंक्लूसिव ऑफ़ टैक्सेस। तो जब मोबाइल फ़ोन खरीदा तो आपने भी टैक्स दिया, सभी ने टैक्स दिया, और जब मोबाइल फ़ोन का बिल भी भरते हैं तो उस पर भी टैक्स देते हैं।
लेकिन हर आदमी तो मोबाइल फ़ोन नहीं खरीद पाता।
मोबाइल फ़ोन को छोड़िए, अगर आप सोचें आपके रोज़ की ज़िंदगी में सुबह से लेकर शाम तक जिन सभी चीज़ों का आप प्रयोग करते हैं वो कहीं से आपने खरीदा, खरीदा तो टैक्स दिया, टूथपेस्ट खरीदा टैक्स भरा, ब्रश खरीदा टैक्स भरा, कोम खरीदा टैक्स भरा,
खाने पीने की चीज़ों पर भी टैक्स पड़ता है,
आ, जो कुछ भी पैकेज से आपने खरीदा, चिप्स खरीदा, पैकेज नमक खरीदा या चीनी खरीदा, उस पे टैक्स, दाल खरीदी उस पे टैक्स, चाय की पत्ती उस पे टैक्स, तो हल्का फुल्का हर चीज पे टैक्स लगता ही है।
चाय, तो हर चीज़ पे।
जब सभी ने कहा यहाँ पे कि उन्होंने टैक्स नहीं भरा, उनके मन में एक ही सोच था, मेरी आमदनी नहीं है या शायद कम है, जिसकी वजह से मैंने अपना इनकम टैक्स नहीं भरा। बट असल में दो टाइप के टैक्स होते हैं, एक डायरेक्ट टैक्स जिसका एक उदाहरण है हमारा इनकम टैक्स, और दूसरा इनडायरेक्ट टैक्स।
हम्म हम्म। जी।
और अगर इन आंकड़ों को ध्यान से देखोगे तो पता लगेगा कि ये जो एक तिहाई टैक्स केवल ही वो है जो हमारी डायरेक्टली इनकम टैक्स वगैरह से सरकार में आपका पैसा पहुंचता है।
जी जी जी।
बाकी जो टैक्स है, बड़ा हिस्सा है, वो अपने इनडायरेक्ट टैक्स से आता है।
जो बड़ा हिस्सा है,
जो चीजें हम खरीदते हैं सबसे ज्यादा वहां से आता है।
तो दो तिहाई वहां से आता है।
बिल्कुल, सुबह से लेकर शाम तक टैक्स भरते रहते हैं हम।
तो इसका मतलब ये हुआ कि हर हिंदुस्तानी, चाहे वो गरीब आदमी हो अमीर आदमी हो, टैक्स भरता है। बहुत बहुत शुक्रिया यामिनी जी हमसे बातचीत करने का। Thank you so much, thank you. तो दोस्तों, अब मैं दोबारा आपसे पूछना चाहता हूं कि जब देश में कोई घोटाला होता है और कोई भ्रष्ट नेता या भ्रष्ट अधिकारी सरकार का पैसा लूटता है, तो वो असल में किसका पैसा होता है? हम सब का पैसा जाता है, हम सब का जाता है। बिल्कुल सही। मुझे अक्सर ताज्जुब होता है दोस्तों कि जब भी कोई घोटाले की खबर आती है तो मैं देखता हूं कि लोग बड़ा मजा लेकर उसकी बातें करते हैं, हंसते भी हैं कि यार वो दस हजार करोड़ उड़ा के ले गया, कोई बीस हजार करोड़ उड़ा के ले गया। इस दफा जब आप कोई घोटाले की खबर पढ़ें तो ये जानकर पढ़ें कि किसी ने हमारे रोज की मेहनत की कमाई का पैसा लूटा है। अच्छा, मुझे बताइए कि यहां पर कौन-कौन है जिनकी पर्सनल वेल्थ यानी खुद की संपत्ति दस लाख से ज्यादा है? आप हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, छह लोग हैं। तो बहुत ही कम लोग हैं यहां जिनको लगता है कि उनकी संपत्ति दस लाख से ज्यादा है। चलिए दोस्तों, अब हम अपने अगले मेहमान से मिलते हैं, श्री सुब्रत दास, जो centre for budget and governance accountability इस नाम की संस्था के साथ काम करते हैं। आइए सुब्रत जी। हमने सुब्रत जी को जिम्मेदारी दी थी कि ये हमें बताएं कि हमारे देश की संपत्ति यानी हमारे, हमारी नेशनल वेल्थ कितनी है। बताइए सुब्रत जी, आपके खोज में क्या सामने आया?
आमिर, आपने हमें समय बहुत कम दिया, इसलिए ये आकलन हम लोग पूरा तो नहीं कर पाए हैं, फिर भी दो बड़े चीज़ों का आकलन हमने किया है।
जी जी जी।
एक है हाइड्रोकार्बन रिजर्व्स, जिसमें आता है crude oil, natural gas, coal और लिग्नाइट,
जी। मतलब कच्चा तेल, कोयला वगैरह,
और दूसरा है अदर मिनरल रिसोर्सेज।
मतलब खनिज भंडार।
कुछ चौरासी पचासी अलग अलग तरह के मिनरल रिसोर्सेज हैं, जिसका लगभग आधा हम लोगों ने इस एस्टिमेशन में कवर कर लिया है।
आधा ही किया आपने, मतलब जो मैंने आपको काम दिया था वो आप पूरा नहीं कर पाए।
जी जी, उतना ही डेटा मिल रहा है।
मैं समझ सकता हूं, मजाक कर रहा हूं मैं। पूरे देश की संपत्ति का अंदाजा लगाने चलें तो उसमें बहुत वक्त लग सकता है, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। और इस वक्त में आप सिर्फ डेढ़ चीजों का अंदाजा लगा पाएं।
जी बिल्कुल,
तो आपके इस अंदाजे में क्या सामने आया, आंकड़ा क्या है, आप मुझे बताइए, मैं यहां पर लिखूंगा।
ये आंकड़ा काफ़ी बड़ा है, पाँच हज़ार। आप उससे शुरू कीजिए।
पांच हजार लिखता हूं मैं,
अब मैं जब तक आपको ना रोकूं, आप उसमें और ज़ीरो ऐड करते जाइए।
जब तक ना रोकें आप।
जी,
अच्छा,
कुछ और ज़ीरोज़ लगाइए,
तो ये तो बोर्ड खत्म हो गया सुब्रत जी,
और, और लगाइए।
और लगाऊं
जी, थोड़ा और, एक और, एक और, जी, बस एक और, जी, एक और लगा दीजिए, बस।
हैं? <laughs> आप सच कह रहे हैं? एक और? तो ये कितना बड़ा आंकड़ा है मुझे बताइए आप।
ये है पाँच हजार लाख करोड़ रुपए,
पांच हजार लाख, पांच हजार लाख करोड़ रुपए, पांच हजार लाख करोड़ रुपए।
लाख करोड़ रुपए। जी,
मुझे अभी तक समझ में नहीं आ रही है कितना बड़ा फिगर है। अच्छा, हमें बताइए कि हमारे देश की जो आबादी है वो करीबन 120 करोड़ की है, तो अगर हम इस आंकड़े को 120 करोड़ लोगों में बांटें तो उसका मूल्य कितना होता है?
चालीस लाख रुपए।
40 लाख।
जी।
तो इस वक्त हम आराम से कह सकते हैं कि हम सब 40 लाख के मालिक हैं अपनी अपनी जगह पर, जब हमने सिर्फ डेढ़ चीजों का अंदाजा लगाया है।
जी जी जी, thank you, thank you.
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया सुब्रत जी, हमसे बातचीत करने का। Thank you so much. दोस्तों, सुब्रत जी की पूरी रिपोर्ट आपको हमारी वेबसाइट पर पढ़ने के लिए मिलेगी। तो अब आप समझ रहे हैं कि आपकी, हम सब की संपत्ति कम से कम 40 लाख है, और 40 लाख तो सिर्फ दो बल्कि डेढ़ चीजों के अंदाजे पे है। अगर हम देश भर की संपत्ति का अंदाजा लगाएं, जिसमें करोड़ों एकड़ जमीन है सरकार के हाथ में, पब्लिक सेक्टर की जो कंपनीज हैं, स्पेक्ट्रम है, और भी बहुत सारी चीजें हैं, इन सब का अगर हम अंदाजा लगाएं तो मैं इकोनॉमिस्ट तो नहीं हूं, लेकिन हो सकता है कि हम सब इस देश में करोड़पति हों। बच्चा, बूढ़ा, हर इंसान, हम सब करोड़पति हैं। दोस्तों, अब हमें समझ में आ गया कि हमारा देश गरीब तो नहीं है, लेकिन फिर भी जनता इतनी बदहाली में क्यों है? आइए इसका जवाब ढूंढने की कोशिश करते हैं।
हिंदुस्तान की धरती को तरह तरह के कुदरती खजानों का वरदान मिला है। हमारी धरती के अंदर ऐसी कीमती प्राकृतिक संपदा छिपी है जो हम सबकी साझी है। लेकिन जहाँ हमें एक ओर ये वरदान मिला है, वहीं दूसरी ओर जनता के इस खजाने को कुछ गिने चुने लोग और उनकी निजी कंपनियाँ लूट रही हैं। इसकी एक शर्मनाक मिसाल कर्नाटक के बेलारी में सामने आई। प्राकृतिक संपदा से समृद्ध दक्षिण भारत के इस खूबसूरत इलाके का आज ये हश्र कर दिया गया है। बेलारी के पहाड़ों से बेहतरीन क्वालिटी का कच्चा लोहा निकलता था। कुछ प्राइवेट कंपनियों ने अवैध तरीके से खनन का पूरा कारोबार अपने हाथों में ले लिया। मुनाफा बढ़ाने के लिए कई गैर कानूनी हथकंडे अपनाए गए। इस घोटाले की जाँच कर्नाटक के तत्कालीन लोकायुक्त जस्टिस संतोष हेगड़े ने की। उनकी जाँच में यह बात निकलकर सामने आई कि किस तरह से देश की संपत्ति को लूटा गया। कहीं प्रतिबंधित इलाकों में खनन हुआ, कहीं बिना अनुमति के जंगलों को उजाड़ दिया गया और कहीं तय सीमा से कहीं ज़्यादा खनन किया गया। उनकी रिपोर्ट के अनुसार इस घोटाले से जो नुकसान देश को हुआ, उसकी कीमत है सोलह हज़ार करोड़ रुपए। सार्वजनिक संपत्ति को निजी स्वार्थ के लिए हड़पने के इस तरह के कई मामलों को काफ़ी नज़दीक से देखा है जस्टिस संतोष हेगड़े ने।
Thank you so much for joining us Justice Hegde.
My pleasure.
Sir, आपने हमारे देश के एक बहुत बड़े घोटाले की जाँच की है जो बेल्लारी माइनिंग स्कैम के नाम से जाना जाता है। आपकी तहकीकात में क्या सामने आया?
The manner in which the natural resources, which is the property of the people of this country, looted, is something unbelievable.
जिस तरीके से वहाँ हमारे देश के प्राकृतिक संसाधनों की लूट हुई, जो असल में नागरिकों की संपत्ति है, वो विश्वास के परे है। उनके दिमाग में सिर्फ़ एक ही चीज़ थी, पैसा बनाना, किसी भी कीमत पर।
The only thing in their mind was to make money.
सरकार को जो पैसा उस वक्त हर एक मैट्रिक टन के खनन के लिए दिया जा रहा था, वो था सिर्फ़ सत्ताईस रुपए प्रति Ton.
One metric ton at that point of time was fetching the government 27 rupees per metric ton.
और उसी एक टन के लिए exporters माल कहाँ भेज रहे हैं, कितनी दूर भेज रहे हैं, उसके हिसाब से छह से सात हज़ार रुपए कमा रहे थे।
The very same one ton was getting the exporter six to 7,000 rupees depending upon the destination where it was going.
ओ बाप रे,
When they started, they had nothing.
जब वो लोग इस काम में उतरे, तब कुछ नहीं था उनके पास।
In the course of time, they had two, two, three, three helicopters, uh, the passenger aircraft, the runways they built for them and all.
पर देखते ही देखते दो दो तीन तीन helicopter, हवाई जहाज़, उनके उड़ने के लिए रनवे, सब कुछ बना लिया उन्होंने।
ओ my God,
सोने के सिंहासन बना लिए उन्होंने अपने लिए।
Similarly,
मैंने जो अपनी report दी थी, उसमें क्या सामने आया कि Karnataka के तीन मुख्यमंत्री दोषी पाए गए।
I, I submitted my report, uh, which uh, convicted three chief ministers of Karnataka, which included the chief minister at that point of time.
उसमें वो मुख्यमंत्री भी शामिल थे जो उस वक्त सत्ता में थे।
There were nine other ministers convicted, and there were uh, 797 officers with about 14 IAS officers and Karnataka Administrative Service officers and other officers of the department.
नौ और मंत्री भी दोषी पाए गए थे। उसके अलावा सात सौ सत्तानवे अधिकारी, जिसमें चौदह आईएएस अफसर थे, Karnataka administrative service के अफसर थे और कई और विभागों के अफसर सब शामिल थे।
मतलब लगभग पूरा प्रशासन इसमें शामिल था।
मुझे लगता है कि हम सब के लिए एक बात समझना बहुत ज़रूरी है, खासतौर से जो नौजवान यहाँ बैठे हैं, कि जिस तरफ़ हम जा रहे हैं, अगर हम इस बर्बादी को यहीं नहीं रोकेंगे, इस पर अंकुश नहीं लगाएँगे, तो हम बहुत मुश्किल में फंस जाएँगे।
I think every one of us as the youth here should understand in the manner in which we are proceeding, if it is not being halted or at least contained, we are in very into very serious.
देखिए 1950 के दशक में एक घोटाला हुआ था, Jeep scam.
Just see, in 50s there was a scam called Jeep scam.
उसमें देश को बावन लाख रुपयों का नुकसान हुआ।
The amount of money that was lost to the country was 52 lakhs.
उस वक्त के हिसाब से एक बड़ी रकम थी, पर फिर भी आप देखिए कि बावन lakh में कितने zero होते हैं।
Big money at that point in time. Still, just notice the number of zeros in that 52 और भी कई घोटाले थे।
We had many other scams, Mundra scam in LIC, Dalmia scam in Bharat Bank, Nagarwala scam in Central Bank.
एलआईसी में मुंद्रा घोटाला, भारत बैंक का डालमिया घोटाला, Nagarwala scam central Bank में, हर साल घोटाले होते थे।
Like that, we scams went on every year. And please note, 100% scams don't come to the public domain.
सोचने वाली बात यह भी है कि सब घोटाले तो बाहर भी नहीं आते हैं। सौ में से कोई एक या दो ही जनता के सामने आ पाते हैं।
One or two out of 100 may come to the public domain.
Right right
अब 2010 पे आते हैं।
Come to 2010, Commonwealth Games, 70,000 crores were lost.
कॉमनवेल्थ गेम्स, सत्तर हज़ार करोड़ का घोटाला। टू जी स्कैम, एक लाख छिहत्तर हज़ार करोड़।
2G, 1,76,000 crores of rupees. Come to 2012, Colgate, 1,86,000 crores of
2012 पे आइए। कोलगेट घोटाला, एक लाख छियासी हज़ार करोड़। अगर एक लाख छियासी हज़ार करोड़ रुपए का एक घोटाला होता है तो देश की अर्थव्यवस्था पर क्या असर होगा, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं।
And if you can lose 1,86,000 crores in one scam, you can imagine the effect on economy.
उन्नीस सौ सतासी में देश के प्रधानमंत्री ने क्या कहा था वो याद कीजिए।
Please remember the words of the Prime Minister of India in 1987, late Rajiv Gandhi said, out of every rupee the government gives to the benefit of the poor, beneficiary gets only 15 paise out of every rupee.
स्वर्गीय राजीव गांधी ने कहा था कि सरकार एक रुपया गरीबों के लिए खर्चती है तो उसमें से सिर्फ़ पंद्रह पैसे ही उन तक पहुँचते हैं। कुछ वक्त पहले कर्नाटक में हमने पढ़ा कि गरीबों को एक रुपए किलो चावल देने की घोषणा हुई है, जिसके लिए सरकार एक मोटी रकम खर्च कर रही है।
Recently, we read in Karnataka that they had announced uh, one rupee kg rice, which a huge amount of money was spent in purchasing the rice.
कुछ हफ़्ते ही बीते थे कि अखबारों में ये रिपोर्ट्स आनी शुरू हो गई कि जो पैसा गरीबों को एक रुपए के हिसाब से चावल देने के लिए खर्चा जा रहा है, उससे जो चावल खरीदा जाता है, वो या तो एकदम सड़ा हुआ होता है या जहाँ अच्छे चावल की खरीद हुई है, वहाँ उसे गोदामों से चुरा चुरा के प्राइवेट लोगों को दे दिया गया है।
Within a few weeks, the newspapers started reporting that the money meant for the benefit of the poor to be sold at one rupee per either were rot, um, rotten rice were purchased or good rice that was purchased was being removed from the godowns and being sold to private uh, uh, vendors.
इस तरीके से पैसे की लूट हो रही है।
This is how the money gets uh, siphoned off and all.
कैसे बच पाएँगे हम?
सर इस तरह के घोटालों का भ्रष्टाचार का आम लोगों की ज़िंदगी पर कैसे असर पड़ता है?
आप अपने रोज़मर्रा के खर्चों को देखिए।
Take your ordinary everyday expenses.
पिछले साल के मुकाबले इस साल कितनी महँगाई है?
Between last year and this year, what's the percentage of increase?
क्योंकि जो पैसा देश के विकास के लिए रखा गया है, जिसे देश की प्रगति के लिए इस्तेमाल में लाना चाहिए, वो पैसा पिचासी फ़ीसदी चुरा लिया जाता है।
Because the money which is meant for developmental purposes or for other growth in the country is depleted, 85% of it goes out. This is what the Prime Minister said.
देश के प्रधानमंत्री ने कहा था, मैं नहीं कह रहा, मेरे अंदाजे से तो अगर 1988 में एक रुपए में पंद्रह पैसे ही सही जगह पर पहुँचते थे तो आज पाँच रुपयों में से पंद्रह पैसे पहुँचेंगे।
It's not my word. If I uh, make my own assessment, in if 88 it was 15%, I would have said 15, 5 rupees only went to That's the growth.
ये हो रही है हमारी तरक्की।
We don't, we have healthcare.
हम लोग, आप आप हेल्थ केयर को लीजिए, सरकारी अस्पतालों को काफ़ी नज़दीक से मैंने देखा है कि वहाँ क्या हो रहा है।
I have enough of experience of these uh, um, government hospitals which are run by Yeah, I'll give you one of the examples.
मैं आपको एक मिसाल देता हूँ।
In 2010, a, a village lady goes with the, uh, with the, the companion to the hospital for delivery.
2010 में एक गाँव की महिला डिलीवरी के लिए सरकारी अस्पताल आई, उससे पैसे मांगे गए, उसके पास पैसे नहीं थे।
They demand money.
अस्पताल ने साफ़ इनकार कर दिया।
She didn't have the money to take her.
महिला के साथ जो व्यक्ति था, वो पैसों का इंतज़ाम करने गाँव भागा।
They refused to give out. So she sends the person accompanied her to the village to get some money.
फिर अस्पताल वालों ने महिला को कहा कि यहाँ मत बैठो, बाहर जाओ।
Then these people said, don't sit here, go outside and sit.
वो बेचारी उस हालत में सड़क पार करके बाहर बस स्टॉप पर जाकर बैठ गई।
So she walks across the road and sits in a bus stop.
जब तक पैसों का इंतज़ाम होता, बाहर उसी बस स्टॉप पर उसकी डिलीवरी हुई।
By the time money came, she delivered the child in the bus. What sort of a society we are in?
ये किस तरह के समाज में जी रहे हैं हम? मुझे लगता है कि लालच तो एक बात है, लेकिन लालची होने के साथ साथ हम अपनी इंसानियत भी पूरी तरह से खो रहे हैं।
I personally feel that apart from the greed aspect of it, we are losing our human.
हम इंसान से शैतान बन रहे हैं।
We are becoming less and less human beings. We just don't care about others at all.
हमें इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा कि दूसरे लोगों के साथ क्या हो रहा है।
Every department you find, of course the percentage, there are honest people.
हर जगह, हर डिपार्टमेंट का यही हाल है। कुछ ईमानदार लोग भी हैं।
I'm not saying the whole
Sure.
मैं ये नहीं कह रहा कि सभी 125 करोड़ लोग बेईमान हैं, लेकिन ज़्यादातर लोग मजबूरी में ईमानदार हैं, क्योंकि उनके पास बेईमानी करने का मौका ही नहीं है।
125 crores of people in India are dishonest. Most of them are uh, honest because they can't be dishonest. They don't have any authority to You know, just In today's conversation, a man in points the finger at the other man and says, you are corrupt.
आज के हालात ऐसे हैं कि एक आदमी जो बड़े ओहदे पे है, वो अगर दूसरे पर उंगली उठाकर कहता है कि आप भ्रष्ट हैं, करप्ट हैं, तो सामने वाला इनकार नहीं करता।
He doesn't deny that he's corrupt.
वो पलटकर कहता है कि आप नहीं हो क्या भ्रष्ट?
He says, are you not corrupt?
That's so true. That is so true.
ऐसी सोच बन चुकी है। यहाँ जो नौजवान मौजूद हैं उनसे मैं कुछ
Just one message.
Sure, sure, please.
कहना चाहता हूँ। मेरी पीढ़ी के लोग अब हालात नहीं बदल पाएँगे। अब सिर्फ आप ही हालात बदल सकते हैं। और आपके लिए अच्छी बात यह है कि लालच सब सरहदें पार कर चुका है, सिर के ऊपर निकल गया है, अब और ऊपर जाने की जगह ही नहीं बची।
And you have an advantage. Greed is gone to such a level, I don't think there's any space above that.
आपके पास मौका है उसे नीचे लाने का।
You have a chance to pull it down now.
ये काम आपको जरूर करना है, मेरी खातिर नहीं, अपनी खातिर, अपने बच्चों की खातिर।
Please pull it down, not for my sake, but for your sake and your children.
सर, हमें सख्त ज़रूरत है आप जैसे लोगों की जो हमारे लोकतंत्र को बचा के रख सकें। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ बातचीत करने का। Thank you so much sir. दोस्तों, सोचने की बात है कि जिनके हाथों में हम अपनी संपत्ति की चाबी दे रहे हैं वो हमारी संपत्ति को कैसे लूट रहे हैं।